दुनिया में एक से बड़े एक जंगल है। वैसे तो अमेज़न जंगल को दुनिया का सबसे बड़ा जंगल माना जाता है, परंतु आज हम ऐसे जंगल की बात करने वाले हैं जिसे भूतों का गढ़ कहा जाता है। ये जंगल बहुत ही डरावना लगता है। कहते हैं कि रात होने पर यहाँ भूतों का राज चलता है। इस जंगल में खूंखार जानवर पाए जाते हैं। अगर इंसान गलती से चला भी जाए तो समझो मौत पक्की है, वापस लौट कर आना नामुमकिन है। यहाँ पर आपको खूंखार जंग, जंगली जानवर और नरभक्षक जनजातियाँ पाई जाती है। हम बात कर रहे हैं Congo जंगल की। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले, इससे आपको ऐसी रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। अमेजन जंगल के बाद Congo जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल माना जाता है। यह जंगल मध्य africa में फैला हुआ है। इनका ज़्यादातर हिस्सा Congo देश में फैला हुआ है। यह जंगल तेईस लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक क्षेत्र में फैला हुआ है। यह जंगल छह देशों में फैला हुआ है। कहते हैं कि जंगल जितना डरावना लगता है उतना इससे कहीं ज़्यादा खतरनाक भी है। यहाँ अधिकांश वर्षा होती रहती है। इस जंगल का कुछ हिस्सा तो ऐसा भी है जहाँ इंसान कभी पहुँच ही नहीं पाया। यह जंगल इतना घना है कि सूर्य की रोशनी भी धरती तक नहीं पहुँच पाती है। जैसे अमेजन जंगल के बीच में से अमेजन नदी निकलती है, वैसे ही जंगल से Congo नदी निकलती है। यह दुनिया की दूसरी सबसे लंबी और दुनिया की सबसे गहरी नदी माना जाता है, जिसकी लंबाई करीब 4700 किलोमीटर है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पाए जाने वाले खतरनाक जानवरों की। चिंपांजी। चिंपांजी बंदर को देखने के लिए हर इंसान उत्साहित रहता है, परंतु हम आपको ये भी बता दें कि अगर इंसान के बाद सबसे समझदार जानवर की बात करें तो चिंपांजी बंदर होता है। ये इंसानों की भांति सोचना समझना वैसे ही व्यवहार करते हैं जैसे एक इंसान दूसरे इंसान के साथ करता है। इस जंगल में चिंपांजी की कई प्रजातियां पाई जाती है। इस जंगल में दस हजार से अधिक पौधों की प्रजातियां और पाँच हजार से अधिक प्रकार की पक्षियों की प्रजातियां भी पाई जाती है। यहाँ पर गोरिल्ला तथा जंगली भैंसा भी पाया जाता है। यहाँ पाए जाने वाली जंगली भैंसा सबसे ताकतवर माना जाता है। कहते हैं कि जब इनका सामना टाइगर या शेर से हो तो इन खूंखार शिकारियों को भी मौत के घाट उतार सकता है। ये जंगली भैंसा बहुत ही खतरनाक और ताकतवर है।
Congo elephant Congo जंगल में पाए जाने वाला हाथी दुनिया का सबसे छोटा हाथी माना जाता है। यह हाथी सबसे ज़्यादा मस्तीखोर भी होते हैं। इनको लड़ाई से काफ़ी नफरत होती है। यह हाथी अकेले रहना काफ़ी पसंद करते हैं। अफ्रीकी ग्रे पैरट अफ्रीकी ग्रे तोता सभी तोताओं की प्रजातियों में बुद्धिमान तोता माना जाता है। ये देखने में बहुत ही सुंदर भी लगता है। ये तोता इंसानों की नकल भी कर लेता है। इनके अलावा यहाँ अफ्रीकी बुश हाथी भी पाया जाता है, जो दुनिया का सबसे ताकतवर हाथी माना जाता है। स्नैक्स। अब हम बात करते हैं यहाँ पाए जाने वाले खतरनाक सांपों की। इस जंगल में करीब पाँच हज़ार से भी अधिक सांपों की प्रजातियाँ पाई जाती है, जिसे इंसानों ने कभी देखा भी नहीं होगा। परंतु यहाँ पाए जाने वाला अफ्रीकी रॉक पाइथन सबसे खूंखार सांप माना जाता है। कहते हैं कि इस सांप से इतना जहर पाया जाता है कि काटना तो दूर की बात, अगर ये अफ्रीकी रॉक पाइथन किसी को फूंक भी मार दे तो वह मर सकता है। अब तो आप समझ गए होंगे कि यह सांप कितना जहरीला और खतरनाक होता होगा। इस जंगल में बहने वाली Congo नदी बहुत ही गहरी है। इस नदी के बारे में कहा जाता है कि इसकी गहराई का पता लगाना इतना आसान नहीं है। इस नदी के पानी में खूंखार सांप जानवर पाए जाते हैं। इनमें रहने वाले मछलियों की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये मछलियाँ पानी और कीचड़ दोनों में रह सकती है। इस जंगल में प्राकृतिक घटनाएँ ज़्यादा होती रहती है। यहाँ अफ्रीकी लॉयन टाइगर भी देखने को मिल जाएँगे। अफ्रीकी शेर सबसे खूंखार शेर माना जाता है। यहाँ रहने वाले शेर को बब्बर शेर के नाम से भी जाना जाता है। अगर कभी इंसान भूल से भी जंगल में चला गया हो तो समझो यमराज को मौत का बुलावा देने गया है। यहाँ से ज़िंदा लौट कर आना समझो एक नई ज़िंदगी मिली हो। यहाँ पर हर कदम कदम पर जहरीले कीट मकोड़ों का सामना होता है। इस जंगल में मधुमक्खियों का भी राज चलता है। यहाँ पर बहुत ही बड़ी और ख़तरनाक मधुमक्खियाँ पाई जाती है। यहाँ पर कई प्रकार की छिपकलियाँ, मेंढक भी देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पर रहने वाले आदिवासियों को पिग्मी लोगों के नाम से जाना जाता है। ये आदिवासी लोग इसी जंगल में निवास करते हैं। ये लोग जंगली जानवर, जहरीले जानवरों से डरना तो दूर की बात, ये लोग इनका शिकार करके ज़िंदा ही खा जाते हैं। ये Congo नदी के किनारे रहना काफ़ी पसंद करते हैं।
इनका बाहरी दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं होता। ये लोग ना ही कभी इस जंगल से बाहर जाते हैं। यहाँ पर अनेक प्रकार की आदिवासी प्रजातियाँ देखने को मिल जाएगी। इस नदी में खूंखार मगरमच्छ भी पाया जाता है, जो बहुत ही खतरनाक और डरावना दिखता है। इस नदी में ऐसे ऐसे जीव भी देखने को मिल जाएँगे, जिसे इंसानों ने कभी शायद ही देखा होगा, ना ही कभी इनके बारे में सोचा होगा। अब आपके मन में विचार आ रहा होगा कि आज दुनिया आधुनिक में पहुँच गई, लेकिन यहाँ के रहने वाले आदिवासी लोग अपनी भी पुरानी ज़िंदगी क्यों जीते हैं? क्योंकि इन लोगों को बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं होता और ये Congo जंगल ही इनकी दुनिया होती है। इस जंगल में ऐसे ऐसे खतरनाक और जानवर पाए जाते हैं, अगर इंसान उसे कभी देख भी ले तो कभी नींद में सो भी नहीं सकता। यहाँ के खूंखार जंगली जानवर बहुत ही खतरनाक होते हैं। कहते हैं कि ये जानवर किसी भी इंसानों का या किसी बड़े से बड़े शिकारी का भी शिकार कर लेते हैं। इस जंगल में कभी भी भूल कर इंसान को नहीं जाना चाहिए। अगर गलती से कोई चला भी गया तो समझो ज़िंदा लौट कर नहीं आने वाला। इस जंगल को लेकर africa सरकार ने बहुत कदम उठाए, लेकिन आज दिन तक कोई कदम सफल नहीं हो पाया। ना ही इंसान इस जंगल में शिकार कर सकता। यहाँ पर जंगली जानवरों का इतना खतरा रहता है कि इंसान शिकार ही नहीं कर सकता। इसीलिए आज ये जंगल और यहाँ पर रहने वाले जंगली जानवर सुरक्षित स्थिति में मौजूद है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।